खेती को लाभ का धंधा बनाने के लिए केंद्र सरकार ने विभिन्न योजनाओं का सफलतापूर्वक संचालन किया है। सरकार की विभिन्न कृषि कल्याणकारी योजनाओं का लाभ उठाकर किसानों ने आज खेती को लाभ का धंधा बनाया है। विदिशा में प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के बेहतर क्रियान्वयन से आज गांव-गांव में सिंचाई सुविधाओं में बढ़ोतरी हुई है, जिससे सिंचाई के लिए पानी मिलने लगा है। पेश है हमारी यह ग्राउंड रिपोर्ट। राजधानी भोपाल से सटे विदिशा जिले के किसान अपनी उपजाऊ मिट्टी और सिंचाई के बेहतर संसाधनों से कृषि उपज में बढ़ोतरी की नई गाथा लिख रहे हैं। खेती को लाभ का धंधा बनाने के लिए केंद्र सरकार की विभिन्न योजनाएं लाभकारी सिद्ध हो रही हैं। जिले में कृषि सिंचाई योजनाओं से सिंचित रकबे में वृद्धि हुई है। जिले के किसान पारंपरिक फसलों के साथ-साथ मशरूम और उद्यानिकी फसलों के उत्पादन में भी रुचि दिखा रहे हैं। इससे उन्हें काफी लाभ हुआ है।
हम सभी उन्नतशील उन्नत कृषि यंत्रों का उपयोग करते हैं। बाकी हमारे पास काफ़ी यंत्र हैं और जो यंत्र नहीं है अपने पास, वो कृषि अभी यांत्रिकी संस्थान से उपलब्ध हो जाते हैं, कम कीमत में, आधे रेट में मिल जाते हैं। उनके द्वारा खेती का उपयोग करते हैं अपन और कम लागत में अच्छा काम होता है। समय बचता है हमारा। कुट्टी की मशीन है, कुछ उससे चारा काटने में सुविधा होती है। स्प्रिंकलर है, स्प्रिंकलर से ढालू जगह में कम पानी में अच्छी सिंचाई होती है, मिट्टी बह नहीं पाती। और रेज़्ड बेड प्लांटर से बोनी करते हैं सोयाबीन में हम।
वैज्ञानिकों के बताए अनुसार, कृषि विभाग और उद्यान विभाग के बताए अनुसार कि आपको अंतर्वर्ती फसल करना है, खेती के साथ परस्पर पूरक जो साधन है उनको अपनाना है, तो निश्चित ही खेती आपका लाभ का धंधा बनेगी। इसी उद्देश्य को लेकर हमने मार्गदर्शन लेते हुए हमने खेती के साथ साथ पशुपालन किया। पशुपालन से हमको दूध की भी इनकम हो रही है हर महीने, उससे जो गोबर निकल रहा है वो गोबर गैस में डाल रहे हैं, गोबर गैस की जो सैलरी निकल रही है वो अनमोल खाद अनमोल खाद बन के खेत में डाल रहे हैं, उससे लागत भी हमारी कम हो रही है, पैदावार भी बहुत अच्छी हो रही है और लाभ लागत कम लग रही है।